आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही बेहतरीन किचन एंड होम टिप्स। ये छोटी छोटी टिप्सें आपके घर और आपके किचन को व्यवस्थित करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली हैं और चुटकियों में इससे काम होने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज की ये टिप्स। तो मेरी पहली जो टिप है दोस्तों ब्लाउज़ को लेकर है और अक्सर ये प्रॉब्लम आपके साथ ज़रूर हुई होगी या आपने फेस करी होगी।
से।
अक्सर जब भी कभी हमने नया ब्लाउज़ सिलाया होता है या वो बहुत ज़्यादा लूज़ सिल के आ जाता है, हम उसे ट्राई नहीं कर पाते और हमें इंस्टेंट जाना होता है। और कभी-कभी ये होता है कि जो ब्लाउज़ का काज होता है वो टूट जाता है और आपको इंस्टेंट कहीं जाना होता है। तो आज एक सिंपल सा हैक मैं आपके साथ शेयर करूँ दोस्तों। इसके लिए चाहिए दोस्तों आपको सेफ्टी पिन, और जिस तरीके से आप सेफ्टी पिन लगाते हैं वही तरीके से आपको सेफ्टी पिन लगा लेनी है ब्लाउज़ के अंदर की तरफ इस तरीके से। देन आप उसके ऊपर अपना काज लगा लीजिए और जितना भी लूज़ आपका ब्लाउज़ हो रहा है वो टाइट हो जाएगा। ये देखिए, है ना। और यही hacks आप तब भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपका काज टूट चुका है और आप वहाँ पे इस सेफ्टी पिन को आराम से लगा सकते हैं। नेक्स्ट टिप है दोस्तों कि कई बार हमारे पास ऐसे इयररिंग्स होते हैं जिनके पीछे के जो डंडी होती हैं, I don't know उसे बोलते हैं क्या है, वो टूट जाती हैं, या कुछ ऐसे इयररिंग्स होते हैं जिन्हें अब हम पहनना पसंद नहीं करते या हमें अच्छे नहीं लगते। इस टाइप के इयररिंग्स को एज आप मांग टीका भी यूज़ कर सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है। दूसरा हैक मैं आपके साथ शेयर करूं कि जो भी आपकी कुर्ती है और प्लेन आपकी कुर्ती है या इस टाइप की कुर्ती है, बस उसमें आप इसे सेफ्टी पिन की हेल्प से या सुई धागे की हेल्प से लगा लीजिए और आपकी जो कुर्ती है उसमें चार चांद लग जाएंगे। तो है ना, इयररिंग्स भी काम में आ चुका है और जो कुर्ती है वो भी और अच्छी लगने लगी है। दूसरा hacks मैं आपके साथ शेयर करूँ, या आपके पास इस तरीके की ज्वेलरी है जिनके कान के आप नहीं पहनते, तो इसे एज अ बस अपनी कॉटन की कुर्तियों में लगाइए, या जो आपको लगता है कि इसमें ये इयररिंग्स बहुत अच्छे से जाएगा। बस ये मैंने देखिए अपनी एक इस कॉटन की कुर्ती में इसे लगाया है और ये कितने अच्छी लग रही है, मतलब बिल्कुल ही इस कुर्ती का जो लुक है वो पूरी तरीके से चेंज हो चुका है। तो नेक्स्ट टाइम अपने पुराने इयररिंग्स को फेंकने से पहले इस टाइप के hacks को ज़रूर फॉलो करें। नेक्स्ट टिप है दोस्तों मेरी गाजर को लेकर। अक्सर जब हमारे पास गाजर काफ़ी ज़्यादा मात्रा में होती है और उसे हमें फटाफट पील करना होता है और हम चाहते हैं इसका जो एक्स्ट्रा अंदर की गाजर है वो भी बाहर ना आए, तो इसके लिए सबसे बेस्ट है कि आपको स्पून की हेल्प से इसे रब करेंगे ना तो आप देखेंगे इसकी एक पतली सी ही लेयर बाहर निकलेगी और इससे बहुत ही जल्दी गाजर पील हो जाती है। एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। ये देखिए सेकंड में ही गाजर पील हो जाती है। तो यहाँ पे देखिए मैंने ये लिया, सिंपल सा आपने इसे पील करा और पीलर्स की हेल्प से अगर आप करते हैं तो गाजर की मोटी परत निकलती है बाहर और गाजर भी वेस्ट होती है।
तो है ना ये वाला hacks यूज़फुल। नेक्स्ट टिप है दोस्तों, अक्सर हमारे बाथरूम में इतना स्पेस नहीं होता कि बकेट को हम नीचे रखें, तो हम किस तरीके से अपनी बकेट को ऑर्गेनाइज़ करें। तो मैं चाहती हूँ कि इस बकेट को ऑर्गेनाइज़ हम इस कॉर्नर में करें, बट इस कॉर्नर में ऑर्गेनाइज़ करने के लिए सबसे पहले आपको करना क्या है, जितनी बकेट का आपका साइज़ है उसे साइड से मार्क कर लें कि ये इस कोने में अच्छे से फिक्स हो जाए। तो यहाँ पे मैंने एक मार्कर की हेल्प से बस हल्का सा निशान लगा लिया है कि इस साइड से जो बकेट है ये इतनी आ रही है, दोनों की जो साइड्स हैं वो इक्वल होनी चाहिए। जब आप इसमें मार्कर लगा लें उसके बाद आपको चाहिए इस तरीके के हुक्स, और हुक्स आप जब यहाँ पे लेंगी तो आपको अच्छी क्वालिटी के ही हुक्स लेने हैं। अगर आप लो क्वालिटी के लेंगे तो वो बाल्टी का वेट नहीं सहन कर पाएंगे और बाल्टी नीचे गिर जाएगी और आपको बहुत तेज़ से आवाज़ आएगी और आप डर जाएंगी। मैं मजाक कर रही हूँ, बट अक्सर होता है कि हम अपने ध्यान में होते हैं और धड़ाम से आवाज़ आती है तो हम डर जाते हैं। तो इस तरीके के जो हुक्स हैं आपको लगा लेने हैं कोने में, और इसके बाद आप इसमें अपनी बाल्टी को आराम से हैंग करके रख सकती हैं और आपका नीचे का जो स्पेस है वो पूरा खाली भी हो जाएगा। तो अब बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट टिप की तरफ। अक्सर हमारी सीज़र में धार बहुत कम हो जाती है। जब इसमें धार कम हो जाती है तो इसकी धार को बढ़ाने का एक सिंपल सा सोल्यूशन मैं आपके साथ शेयर करूँ। आपको लेनी है कोई भी मेटल की बैंगल, नई बैंगल मत लीजिएगा, कोई भी पुरानी बैंगल जो अब आप बिल्कुल यूज़ नहीं करती हैं। बस उस मेटल और सीज़र को आपस में अच्छे से चला लेना है और जब आप इसे चलाएंगी तो आप देखेंगी जो धार है आपकी सीज़र की वो बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाएगी। अगर आपके पास इस तरीके की मेटल की बैंगल्स भी नहीं है तो इसकी जगह में आप यहाँ पे कांच की बैंगल्स ले सकती हैं, वो भी बहुत अच्छी होती है, उससे भी इसकी धार बहुत तेज़ हो जाएगी। तो I hope दोस्तों आज का ये वीडियो आपको मेरा ज़रूर पसंद आया होगा। तो पसंद आएगा तो करना क्या है, मुझे कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बताइएगा कि आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा।